Hello friends, welcome back our channel. आप सभी का आपके अपने चैनल पर स्वागत है। और आप सभी को काफ़ी लंबे समय से इंतज़ार था कि जैसे ही चार तारीख को एनसीईटी की मीटिंग हुई थी, उसके बाद कंटिन्यूसली बच्चे पूछ रहे थे कि मैम क्या रहा है और अब की बार क्या फिर से नेक्स्ट डेट मिलेगी, क्या रहेगा। तो फाइनली जो चीज़ें हैं वो हम लोगों के मतलब उसमें ही हैं, पॉजिटिव में आप मान सकते हो। एनसीईटी ने अपना रिप्लाई सबमिट कर दिया है। फाइनली जिस चीज़ का सभी को इंतज़ार था वो ख़त्म हो चुकी है, यानी कि जो एनसीईटी का रिप्लाई है वो सबमिट हो चुका है। और सबसे अच्छी बात यह है कि जो एनसीईटी का रिप्लाई है उन्होंने हरियाणा गवर्नमेंट में जो बीएड के लिए कंप्यूटर साइंस के लिए जो है वो छूट दे दी है, यानी कि ठीक है अब की बार जो भर्ती होगी वो बिना बीएड के हो जाएगी, लेकिन हाँ आगे जाके उनको बीएड करनी पड़ेगी। तो भाई अगर है आपको टीचर बनना है तो अब आपको बीएड करनी ही है, ठीक है। तो चलो अब वैसे भी आपको आगे भी ज़रूरत थी, पर ठीक है अभी आपको रिलैक्सेशन मिल रही है, आप अपना एग्ज़ाम दे पाओगे और आगे जाके अपनी बीएड को कर लेना। तो एक बहुत अच्छी जो है आप मान सकते हो कि भाई आप लोगों के लिए, क्योंकि जो पुराना क्राइटेरिया था तो उसमें रिलैक्सेशन दे दिया गया है, आगे आगे जो है उसके अंदर चेंजेस होते आएंगे जब आगे आपका एसेट आएगा या जो भी नेक्स्ट नोटिफिकेशन आएगी उसके अकॉर्डिंग, है ना। तो जो भी बच्चे जिनका बीटेक है वो अपना ग्रेजुएशन कर लीजिए, जिनके पास बीएड नहीं है वो बीएड कर लीजिए, क्योंकि चाहे वो केवीएस का एग्ज़ाम हो, चाहे वो आपका एनवीएस का एग्ज़ाम हो, या फिर अदर आपका कोई भी कंप्यूटर साइंस का एग्ज़ाम हो, या फिर डी ट्रिपल एस बी के एग्ज़ाम हो, सभी जगह धीरे धीरे जो है वो बीएड अप्लाई हो रही है। तो इसलिए आप भी जो है अपना कर लीजिए। लेकिन फ़िलहाल आप लोगों के लिए अच्छी न्यूज़ है कि आप लोगों के लिए अभी रिलैक्सेशन दे दिया गया है, अभी आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो पूरी पूरी उम्मीद है कि इस तेरह दिसंबर को फाइनली डिसाइड हो जाएगा और शायद अगले दस पंद्रह दिन में या फिर दिसंबर एंड या जनवरी में आपको अपना एग्ज़ाम देखने को मिले। तो भाई जो आपका भी हमारा जो एक अक्टूबर को एग्ज़ाम था, है ना, अक्टूबर नवंबर, जो दो महीने आपके साठ दिन जो आपका <laughs> दिमाग का पानी पी चुके हैं, तो अपनी तैयारी शुरू कर दो। डेली एक एक क्वेश्चन लिखना शुरू कर दीजिए, आज से ही, अभी से ही जो है वीडियो देखने के बाद शुरू कर दो। अपना धीरे धीरे क्वेश्चन लिखना शुरू करो जो प्रैक्टिस छूट गई है, है ना, और अपना रिवीजन शुरू कर दीजिए, क्योंकि भाई एग्ज़ाम आपका कभी भी मतलब हो सकता है। अब बस आज ग्यारह है, बारह और परसों आपकी है, और फाइनली जो है वहाँ पे हो जाना चाहिए कि आपका एग्ज़ाम जो है वो जल्दी कंडक्ट करवाया जाए, क्योंकि आपको ही पता है कि पेपर आपके सेट हैं, पेपर आपका बना हुआ है, बस जो है फिर से बस उसको कंडक्ट करवाना है, ऐसा नहीं है कि पेपर बनाना पड़ेगा। तो आपका एग्ज़ाम जल्दी ही आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ऑल the best सभी को, एक अच्छी अच्छी खबर है आप लोगों के लिए, और मे बी दो हज़ार चौबीस आप लोगों के लिए कुछ अच्छा लेकर आए, ठीक है। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.